उत्तरखंड से तीर्थ यात्रियों के लिए खुशकबरी जी खबर ये है कि अब सभी शद्धालों के लिए किदारनात धान के कपाट खोल दिये गए है किदारनात मंदर जो उत्तरखंड के उच गड़वाल शेत्र में स्थित है इस मंदर की कई मानिताई है भगवान शिव के एक मात्रदर्शन के लिए लोग यहां दूर दूर से आते हैं और ऐसे में कपाट खुलने की खबर तीर्थ यात्रियों में खुशी की लहर की तरह दोड रही है आपको बता दें कि गंगोत्री और यमुरोत्री धामों के कपाट शीत काल के दौरान छे महिने तक बंद थे आज यानिकी अक्षे तित्या के पावन अफसर पर फव्य कपाट खोल दिये गए है इसके साथ ही चार धाम यात्रा का भी श्री गनेश कर दिया गया है इस दौरान हजारों की संख्या में शद्धालू उपस्थित रहे वही इन चार धामों में से एक है बद्रिनाथ धाम जिसका कपाट खुलना अभी बाकी है मंदिर सभीती के अनुसार बद्रिनाथ के कपाट 12 मई को सुबह 6 बजे खोलेंगे तैयारिया शुरू हो चुकी है सजावट का काम भी चल रहा है बताया जा रहा है कि मंदिर को 20 गुंटल फूलू से भव्य रूप से सजाया जा रहा है ऐसे में वहां का महल भगवान शिव के जाप से कुनजामय हो चुका है इस यात्रा को लेकर शद्धालूं में जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है अभी तक धामों केल दे 22 लाख से अथिक शद्धालूं अपना पंजिकरन करवा चुके हैं अभी तक पंजिक शद्धालूं खराऊ है